Good evening everyone, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है इस चैनल पर। आज का जो टॉपिक मैं लेके आई हूँ वो है इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स ऑफ इंडिया, यानी कि भारत में मनाए जाने वाले प्रमुख त्यौहार। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, आर्ट एंड कल्चर का ही एक टॉपिक है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारा गिव अवे क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। असम में पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित हुआ? Where did the first Bodoland International Knowledge Festival take place in Assam? Options आपके सामने हैं गोलाघाट, धुबरी, सिलचर या फिर कोकराझर। तो इस क्वेश्चन का जो भी सही जवाब आप लोगों को पता है, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये Current Affairs का ही एक क्वेश्चन है। सही जवाब देने वाले स्टूडेंट्स अपनी ईमेल आईडी भी अपने जवाब के साथ में मेंशन ज़रूर करें ताकि हम आपको कांटेक्ट कर सकें। और आप में से किसी एक स्टूडेंट को मिलेगी हमारी तरफ से स्टैटिक जीके की ये किताब। ये किताब हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। जो ये किताब है ये स्टैटिक जीके के हर पोर्शन को कवर करती है। वन लाइनर और एमसीक्यू की फॉर्म में इसको रेडी किया गया है। 2015 से 2023 के सारे जो भी स्टैटिक जीके के क्वेश्चन हैं वो भी इसमें डाले गए हैं। तो ये बुक आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। इसको ASHUTOSH सर ने रेडी किया है specially for this exams, SSC, UP P, UP PCS और आपका यूपी पुलिस, इस तरीके के जो भी RAILWAY के एग्ज़ाम होते हैं उन सब के लिए। अगर आप लोग चाहते हैं कि ये किताब हम आप तक पहुंचाएं तो आप हमें इन नंबर्स पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ये किताब अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, ज्ञानवर्ल्ड इन सब वेबसाइट्स पे भी अवेलेबल है और आपके नियरेस्ट बुक स्टोर से भी ये आपको मिल जाएगी। तो आप लोग मुझे इसका सही जवाब कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि हम ये आप तक पहुंचा सकें। और हाँ, ये बुक हिंदी इंग्लिश दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है। बढ़ते हैं, पहला प्रश्न लेते हैं। बिहार का अनोखा त्यौहार कौन सा है? बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया है। Which what is the unique festival of Bihar? Option है दिवाली, विशु, विनायक चतुर्थी या फिर छठ पूजा। तो सबको पता है बिहार का बहुत ही प्रसिद्ध त्यौहार है Chhath Puja. Option D will be the correct answer. Chhath is an ancient Hindu festival historically native to the Indian subcontinent, more specifically the Indian states of Bihar, Uttar Pradesh and Jharkhand and the Nepalese provinces of Madhesh and Lumbini, यानी कि नेपाल के मधेश और लुम्बिनी में भी ये त्यौहार मनाया जाता है। Next question, which festival is celebrated on the harvesting of crops in Kerala? SSC, GD, RRB Group D इन सब में ये पूछा गया है। केरल में फसलों की कटाई पर कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ऑप्शन है लोहड़ी, पोंगल, ओणम या फिर संक्रांति। तो केरल में मनाया जाने वाला जो त्यौहार है वो है ओणम, जिसको फसलों की कटाई पे मुख्य रूप से मनाया जाता है। ऑप्शन सी रहने वाला है सही answer. Which festival is celebrated on the first day of Uttarayan? Ssc cgl में पूछा गया है। उत्तरायण के पहले दिन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है वट पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा, ओणम या फिर पोंगल। देखिए उत्तरायण और दक्षिणायन ये जो दो पर्व होते हैं, इसमें से जो उत्तरायण है इसके प्रथम दिवस जो मनाया जाता है वो पोंगल के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन आपका डी सही रहेगा।
Sankranti a harvest festival is celebrated on the month of Magh, on the month of Magh महीने में the Hindu calendar and is known by different names in different parts of India. What is called in Gujarat? देखिए जो संक्रांति का जो त्यौहार है इसको अलग-अलग नामों से भारत में मनाया जाता है। पूछा जा रहा है कि गुजरात में इसे किस नाम से मनाया जाता है, जैसे कि पंजाब में लोहड़ी, पान संक्रांति, माघी, उत्तरायण, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन गुजरात के लिए सही रहेगा? तो गुजरात में संक्रांति का जो त्यौहार है उत्तरायण के नाम से मनाया जाता है। Option D will be the correct answer. In which part of India the two day long Hemis religious festival is celebrated? Bharat के किस भाग में दो दिवसीय हेमिस धार्मिक महोत्सव मनाया जाता है? ये क्वेश्चन आपका एसएससी जेई राजस्थान कांस्टेबल में भी पूछा गया है। ऑप्शन है असम, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और गोवा। हेमिस त्यौहार को कई बार कवर किया जाता है कई सारे एग्जाम्स में, तो ये एक इम्पॉर्टेंट जो त्यौहार है वो लद्दाख का है। Option B will be the correct answer. Ladakh एक यूनियन टेरिटरी है। Guga Navami is a religious festival related to snake worship. In which state is festival celebrated? Guga Navami नाग पूजा से संबंधित एक धार्मिक त्यौहार है, यह किस राज्य में मनाया जाता है? एसएससी सीएचएसएल में पूछा गया है। ऑप्शन है हरियाणा, वेस्ट बंगाल, गुजरात या फिर महाराष्ट्र। तो गुगा नवमी मनाया जाता है स्पेशली हरियाणा में, हालांकि उत्तर भारत के कई राज्यों में इसको मनाया जाता है, मुख्य रूप से Haryana. Option A will be the correct answer. देखिए भारत में जो है विविध संस्कृतियाँ निवास करती हैं, आप लोग जानते हैं, तो ऐसा नहीं है कि भारत का कोई भी त्यौहार किसी एक राज्य में मनाया जाता है, लेकिन हर त्यौहार का कोई ना कोई विशेष संबंध किसी राज्य से होता है, तो हमें वही स्पेसिफिक आंसर देना होता है। हालांकि जो भारतीय हैं वहाँ की जो संस्कृति है वो इतनी ज़्यादा समृद्ध है कि हर राज्य में एक दूसरे राज्य के त्यौहार लोग मिलकर मनाते हैं। तो यहाँ रहेगा आंसर है। Next question, Pongal festival is celebrated for four days in Tamil Nadu. What is the fourth day of Pongal called? Tamil Nadu में पोंगल का त्यौहार चार दिनों तक मनाया जाता है, इसके चौथे दिन को क्या कहा जाता है? ये सी एच एस एल में, सी जी एल में पूछा गया। तो इसको कहा जाता है थाई पोंगल, कणुम पोंगल, मट्टू पोंगल या फिर भोगी पोंगल। तो तमिलनाडु का जो ये पोंगल त्यौहार है इसके चौथे दिन को कहा जाता है कनुम पोंगल। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। The famous camel trade is a part of which annual fair? RRB NTPC में पूछा गया था। प्रसिद्ध ऊँट व्यापार किस वार्षिक मेले का हिस्सा है? ऑप्शन है उदयपुर फेयर, थार फेयर, कुंभ मेला या फिर पुष्कर फेयर। देखिए राजस्थान का एक मेला है प्रसिद्ध, ये है आपका पुष्कर मेला। Option D will be the correct answer. यहाँ पे जो है ऊँटों की खरीद बिक्री या व्यापार उनका होता है, क्योंकि ऊँट जो है वो एक फेमस सवारी है, एक फेमस व्हीकल है किसका? मरुस्थल का, रेत का।
अगला प्रश्न ले लेते हैं, ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। Which is the traditional harvest festival celebrated in Assam? RRB JE में पूछा गया था असम में मनाया जाने वाला फसल उत्सव कौन सा है। देखिए कई सारे जो उत्सव हैं वो फसलों से रिलेटेड हैं, क्योंकि इसी तरीके की जो संस्कृति होती है किसी भी देश की या विश्व की, तो किसी ना किसी मौके पे ही त्यौहार मनाए जाते हैं। तो भारत में जो है कृषि प्रधान देश है, तो फसलों से संबंधित बहुत सारे त्यौहार यहाँ पर मनाए जाते हैं। ऑप्शन है आपके सामने ए तुसु परब, बी है बोहाग बिहू, पोंगल और मकर संक्रांति। तो असम के जो लोग हैं वो फसल उत्सव के रूप में बोहाग बिहू को मनाते हैं। ऑप्शन बी आपका सही रहने वाला है। Kambala festival in Karnataka is related to RRB LP 2018 में ये पूछा गया था। कर्नाटक का जो कंबाला उत्सव है ये आपका किससे संबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है cock fight, buffalo race, tribal dance या फिर बुल फाइट। यानी कि जो मुर्गे हैं उनकी लड़ाई या फाइट, या फिर आपका जो बफेलो है, गायें हैं या भैंसें हैं, भैंसों की रेस, ट्राइबल डांस है जनजातीय नृत्य, या फिर आपका बुल फाइट है बैलों की लड़ाई। तो कंबाला जो उत्सव है इसमें ऑप्शन बी बफेलो रेस, भैंसों की रेस कराई जाती है। आगे बढ़ते हैं। Dashain festival is the grandest festival of which country? SSC CGL में पूछा गया था जो दशैन महोत्सव है किस देश का सबसे ज़्यादा जो है ग्रैंड त्यौहार यानी कि भव्य त्यौहार है। ऑप्शन है श्रीलंका, भूटान, नेपाल या फिर बांग्लादेश। तो जो दशैन महोत्सव है ये नेपाल का ही त्यौहार है। Option C will be the correct answer. हमारा जो है भारतीय देश है, हमारा जो है भारतीय पड़ोसी है Nepal. The tribal festival Bhakta Parab which is celebrated between spring and summer period originated in which state? बसंत और ग्रीष्मकाल के बीच में मनाया जाने वाला जो आदिवासी त्यौहार है भक्ता परब किस राज्य में मनाया जाता है? S S C C H S L 2020 में ये पूछा गया। तो हम लोग बात कर रहे हैं भक्ता परब की। S S C, S S C C H S L में इस तरीके के जो प्रश्न है हर हर एक जो शिफ्ट है उसमें पूछे गए हैं। ऑप्शन है महाराष्ट्र, मिजोरम, मध्य प्रदेश और झारखंड। देखिए ये एक आदिवासी त्यौहार है इसलिए मध्य प्रदेश भी आंसर हो सकता है और झारखंड और मिजोरम से ज़्यादा चांसेस हैं आंसर आने के, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी जनजातियाँ निवास करती हैं। और ये मनाया जाता है आपका Jharkhand. Option D will be the correct answer. Which is the host of the ASEAN India music festival? ASEAN Bharat संगीत महोत्सव का मेजबान कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं मुंबई, नई दिल्ली, गांधीनगर या फिर चेन्नई। तो देखिए आसियान भारत संगीत महोत्सव जो मनाया गया ये मनाया गया नई दिल्ली में। Option B will be the correct answer.
The second edition of ASEAN Indian Music Festival was organized in collaboration between the Ministry of External Affairs and Sahar India. Sangai महोत्सव किस राज्य में मनाया जाने वाला एक सांस्कृतिक त्यौहार है? Sangai festival is a cultural festival celebrated in which state? Option है वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, मणिपुर या फिर असम। देखिए संगाई जो महोत्सव है आपका ये मणिपुर में मनाया जाता है। Option C will be the correct answer. Union Tourism Minister G Kishan Reddy inaugurated the Manipur Sangai Festival 2022 at the Sangai Ethnic Park. Wangala Festival और Hundred Drums Festival is the most popular festival of which state? Wangala त्योहार या फिर सौ ड्रम त्योहार किस प्रदेश का या किस राज्य का सबसे प्रसिद्ध लोकप्रिय त्यौहार है? ऑप्शन है मेघालय, असम, वेस्ट बंगाल या फिर अरुणाचल प्रदेश। देखिए जो वंगाला फेस्टिवल है मेघालय में मनाया जाता है। आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही रहने वाला है। Wangala festival of Meghalaya is the most popular festival among the Garos of Meghalaya, जो गारो जनजाति है उनके मध्य। Wangala festival is a harvest festival, ये भी एक हार्वेस्ट यानी कि फसल से संबंधित त्यौहार है। और ये किसके ऑनर में यानी कि किसे सम्मान देने के लिए मनाए जाते हैं? तो सलजोंग या फिर सन गॉड, सूर्य देवता को सम्मान देने के लिए। Next question, which state signed an MOU with Indian Council of Cultural Relations ICCR? किस राज्य ने राज्य के कलाकारों की मदद के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के साथ एक ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस है मध्य प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल या फिर उड़ीसा। तो ये जो ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं ऑप्शन बी बिहार और आईसीसीआर के मध्य में हुई हुए हैं। Hornbill festival is the flagship cultural event of which Indian state? बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। हॉर्नबिल फेस्टिवल किस भारतीय राज्य का प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम है? ऑप्शन है असम, नागालैंड, सिक्किम या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो हॉर्नबिल मनाया जाता है नागालैंड में। ऑप्शन बी रहने वाला है आपका सही answer. Hornbill festival of Nagaland also known as festival of festivals, तो इसको त्योहारों का त्यौहार भी कहा जाता है। Showcases Nagaland's rich culture, तो नागालैंड का जो समृद्ध कल्चर है, संस्कृति है, उसे दर्शाता है। India assume the G twenty presidency on first December twenty twenty two. देखिए आपका ये क्वेश्चन और यहाँ से सॉल्व होता है कि हमने जो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की थी किस तिथि से की थी, तो एक दिसंबर दो हज़ार बाईस। And the twenty third Hornbill festival twenty twenty two also began on the same day, और इसी दिन जो है तेईसवां हॉर्नबिल महोत्सव भी मनाया गया।
Which state organise the world's longest open air theatre Dhanu Jatra festival? कौन सा राज्य दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर धनु जात्रा उत्सव आयोजित करता है? ऑप्शन आपके सामने है गुजरात, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल या फिर केरला। तो धनु जात्रा जो है ये उड़ीसा करता है इसका आयोजन। Option B will be the correct answer और ये एक ओपन एयर थिएटर है। Dhanu Jatra festival considered to be the world's longest open air theatre began in western Orissa town of Bargarh. Which of the following festivals is celebrated in Orissa? SSC MTS में पूछा गया कौन सा त्यौहार उड़ीसा में मनाया जाता है। ऑप्शंस है बोनालू, स्लैफेयर, बाली यात्रा या फिर हॉर्नबिल। अभी भी हमने उड़ीसा की ही बात की थी धनु यात्रा के बारे में। एक और यात्रा है बाली यात्रा। Option C will be the correct answer, ये भी उड़ीसा में मनाया जाता है। Which of the following state festival pair is not correct? ये एमटीएस में पूछा गया कौन सा राज्य का त्यौहार युग्म सही नहीं है। तो ये आपके त्यौहार हैं और इधर आपके राज्य दिए गए हैं। तो गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र में मनाया जाता है, ये बिल्कुल सही है, हमसे पूछा है सही नहीं। बैसाखी उत्तर प्रदेश में नहीं मनाया जाता, ये आपका पंजाब में मनाया जाता है। तो यही है आपका सही आंसर जो कि एक गलत युग्म है। छठ पूजा बिहार में होती है, दुर्गा पूजा वेस्ट बंगाल में होती है। In which state of India is harvest festival of Kalpot celebrated by an indigenous community? SSC CPO में पूछा गया कैलपोत का फसल उत्सव किस राज्य में एक स्वदेशी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो ऑप्शंस है उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या फिर झारखंड। देखिए जो कैलापोत उत्सव है इसको मनाता है एक कर्नाटक का ही एक समुदाय। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही रहने वाला है। देखिए Kalpot is the festival of Karnataka, it is known as the festival of weapons and harvest, it is celebrated by the Kodava community. तो कौन सी कम्युनिटी इसको मनाती है वो भी आप लोग देख लीजिए, तो Kodava community. Khichdi Uttarayan and Lohri are different names of which festival? SSC CGL 2019 में पूछा गया खिचड़ी उत्तरायण और लोहड़ी किस त्यौहार के अलग अलग नाम हैं। ऑप्शन है होली, गणेश चतुर्थी, दशहरा और मकर संक्रांति। तो हमने पहले भी इसको जो है डिस्कस किया कि ये एक ऐसा त्यौहार है जिसके बहुत सारे नाम अलग अलग राज्यों में हैं। तो ये है option D Makar Sankranti. In which cities of Madhya Pradesh the Kumbh Mela is held? देखिए कुंभ मेला जो है भारत का एक बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध त्यौहार है, एक मेला है आप कह लीजिए। ये 12 वर्ष के अंतराल में अलग अलग स्थानों पर भारत में होता है। तो इसका जो आयोजन है मध्य प्रदेश में किस राज्य में, किस ज़िले में होता है? ऑप्शन है ग्वालियर, भोपाल, उज्जैन या फिर इंदौर। तो ये होता है मध्य प्रदेश के उज्जैन में। और उज्जैन में भगवान शिव का एक बहुत ही फेमस, बहुत ही बड़ा मंदिर है जो कि 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में जिसमें मंदिरों के बारे में हमने बात की थी उनके बारे में बताया था। तो आप मुझे बताएंगे कि उज्जैन में भगवान शिव का वो कौन सा मंदिर है जो कि 12 ज्योतिर्लिंग का ही एक पार्ट है।
और कुंभ मेला भी कितने वर्ष के अंतराल पर? बारह वर्ष के अंतराल पर ये होता है। Ujjaini Simhastha is the Hindu religious mela held every 12 years in the Ujjain city of Madhya Pradesh. The name is also transliterated as, इसे सिंहस्थ और सिंहास्था भी कहते हैं हिंदी में, और इस मेले को सिंहस्थ और सिंहस्थ भी कहा जाता है। The name derives from the fact that it is held when the Jupiter is in Leo. देखिए, जब आपका बृहस्पति जो है सिंह राशि में विचरण करते हैं या बृहस्पति सिंह राशि में आते हैं तो माना जाता है उस समय ये जो मेला है ये लगता है। Barisu Kannada Dim Dimawa cultural festival was inaugurated in which state और यूटी? बरिसु कन्नड़ डिम डिमावा सांस्कृतिक महोत्सव का उद्घाटन किस राज्य या फिर आपका केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं नई दिल्ली, मुंबई, पुणे या फिर चेन्नई। देखिए, बारिसु कन्नड़ दिम दिमावा सांस्कृतिक महोत्सव आपका नई दिल्ली में मनाया गया। Option A will be the correct answer. The Barisu Kannada Dima festival during organite festival will be inaugurated by Prime Minister Narendra Modi in Delhi. तो क्योंकि प्रधानमंत्री इसका इनॉग्रेटिंग इसकी इनॉग्रेटिंग करेंगे तो इस वजह से भी ऐसे ऐसे जो त्यौहार है वो इम्पॉर्टेंट होते हैं, तो ये दिल्ली में मनाया जाएगा। Next question, which state UT hosted the snow festival winter carnival? किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने स्नो फेस्टिवल विंटर कार्निवल की मेजबानी की है? ऑप्शंस है हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, सिक्किम या फिर उत्तराखंड। तो चारों ही देखा जाए तो पर्वतीय राज्य हैं, लेकिन स्नो फेस्टिवल जो मनाया जाता है आपका option B Jammu and Kashmir में। The snow festival winter carnival was organised in Rafiabad area of Baramulla district in the union territory of Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर भी अब एक यूनियन टेरिटरी है और इसी के राफियाबाद क्षेत्र में ये त्यौहार मनाया जाता है। Which state UT hosted the Kodava hockey festival? किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने कोडवा हॉकी फेस्टिवल की मेजबानी की? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटका या फिर वेस्ट बंगाल। तो अभी हमने बात की थी कोडावा समुदाय के बारे में, इसका संबंध है कर्नाटका से। Option C will be the correct answer. Kodava hockey festival is set to organised in Napoklu town of Karnataka after a gap of four years. तो चार वर्ष के अंतराल के बाद में मनाया जा रहा है। The annual event is the world's largest field hockey tournament. तो ये जो है विश्व का सबसे बड़ा फील्ड हॉकी टूर्नामेंट होगा। In which of the following states the festival Me Dum Me Phi related to ancestor worship in celebrated? निम्नलिखित में से किस राज्य में पूर्वजों की पूजा से संबंधित जो त्यौहार है मी दम मी फी मनाया जाता है? तो मी दम मी फी जो है त्यौहार, इसका संबंध किससे है? उड़ीसा, असम, मध्य प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़। तो इसका संबंध आपका असम से है। ऑप्शन बी रहने वाला है सही आंसर। इसके अलावा अली आई लिंगाग लिंगैंग ये भी आपका एसोसिएटेड है असम से।
Sarbat Khalsa is an event associated with which religion? Sarbat Khalsa किस धर्म से संबंधित एक घटना तो नहीं कहेंगे हम लोग, ये थोड़ा सा जो है ट्रांसलेटिंग में प्रॉब्लम होती है। इवेंट का मतलब इसे हम उत्सव ही कहेंगे। तो ये हमारा सरबत खालसा जो उत्सव है ये किस धर्म से संबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है इस्लाम, सिखिज़्म, बुद्धिज़्म या फिर जैनिज़्म। तो ये जो आपका संबंधित है सिखिज़्म से, option B will be the correct answer. तो सिख समुदाय से, सिख धर्म से ये संबंधित है। देखिए, Sarbat Khalsa is a deliberative assembly of all functions of all factions of Sikhs that dates back to the eighteen century. It is held twice a year on the occasion of Vaisakhi and Diwali. तो ये आपका वर्ष में दो बार मनाया जाता है, वैसाखी और दिवाली पर, और ये आपका अट्ठारहवीं सदी से ही मनाया जा रहा है। सतुआनी और जुड़ शीतल किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाए जाने वाले त्यौहार हैं? Satuani and Jur Sheetal are the festival celebrated in which state और यूटी? ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, बिहार, असम या फिर कर्नाटका। तो जो ये आपके त्यौहार हैं दोनों, ये मनाए जाते हैं बिहार में। Option B will be the correct answer. Satuani is a festival related to nature, ये प्रकृति से संबंधित एक त्यौहार है। The traditional harvest festival will be celebrated, colour हम दूसरा ले लेते हैं। द ट्रेडिशनल हार्वेस्ट फेस्टिवल, ये भी आपका फसल से संबंधित त्यौहार है, will be celebrated in North India mainly in Bihar to make the start of the summer season. तो ये जो है आपका समर सीज़न यानी कि गर्मियों के प्रारंभ में इसको मनाया जाता है। जल्लीकट्टू इज एसोसिएटेड विद, ये बार बार पूछा गया प्रश्न है, सी एच एस एल दो हज़ार सत्रह, सी जी एल दो हज़ार सोलह, बी डबल एस सी दो हज़ार सोलह में जल्लीकट्टू का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन है त्रिशूर, किससे है? ऑप्शन है त्रिशूर, कार्तिगई, ओणम और पोंगल। तो राज्य नहीं पूछा गया, यहाँ पे पूछा गया इनमें से किस त्यौहार से जल्लीकट्टू संबंधित है। जल्लीकट्टू जो है आपका ये पो, पोंगल त्यौहार से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका सही रहने वाला है। हमने पहले भी डिस्कस किया था कि जो आपका पोंगल है ये तमिलनाडु में मनाया जाता है, जो आपका ओणम है ये आपका केरला में मनाया जाता है। ऑप्शन डी है सही answer. Jallikattu is typically practised in the Indian state of Tamil Nadu, is a part of Pongal celebrations on Mattu Pongal. क्योंकि पोंगल चार दिन तक जो है मन, मनता है, तो जब मट्टू पोंगल मनता है उस दिन जल्लीकट्टू जो है ये एक रेस है बैलों की, वो होती है, which occurs annually in January, और ये आपका जनवरी में मनाया जाता है। Which state UT hosted the first urban climate film festival in India? Bharat में प्रथम शहरी जलवायु फिल्म महोत्सव की मेजबानी किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने की? ऑप्शन है नई दिल्ली, चेन्नई, पुणे या फिर मैसूरू। देखिए जो प्रथम शहरी जलवायु फिल्म महोत्सव मनाया गया ये आपका नई दिल्ली में मनाया गया। Option A will be the correct answer. First urban climate film festival was organised by National Institute of Urban Affairs in New Delhi. इसके अलावा कुछ और त्यौहार हैं जो कि यूनेस्को की अमूर्त या कहें कि यूनेस्को की एक महत्वपूर्ण हेरिटेज है, भारतीय विरासत है और यूनेस्को में आने के कारण ये विश्व विरासत का ही एक हिस्सा बन जाते हैं। तो देखिए ये हैं वो फेस्टिवल जिनमें से रम्मान उत्सव है, ये आपका उत्तराखंड में मनाया जाता है। ये जो आपका त्यौहार है रम्मान, ये रामायण के ही कुछ जो रामायण के जो छोटे-छोटे से कहीं के संवाद है उनको लेकर ये मनाया जाता है। इसमें तरह-तरह के रामायण वाले मुखौटे पहनकर जो है लोग चमोली के सलूर डूंगरी नामक गांव में प्रदर्शन करते हैं और बहुत ही अच्छी जो है वहाँ पर झांकियाँ निकलती हैं। इसके अलावा दुर्गा पूजा, इसे हाल ही में ऐड किया गया यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहरों में। तो सबसे नवीनतम यदि पूछी जाए अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर, वो दो, 2021 में दुर्गा पूजा ही है। इसके बाद में है आपका कुंभ मेला। तो कुंभ मेले को भी 2017 में ही ऐड कर लिया गया था आपका यूनेस्को की विरासत में कुंभ मेले को। इसके अलावा है आपका नवरोज़, ये एक पारसी त्यौहार है। इसके अलावा भारतीय रामलीला, इसको भी ऐड किया जा चुका है। तो ये सभी जो है यूनेस्को का ही हिस्सा हैं और यूनेस्को जो है अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो कि संस्कृति को बढ़ावा देने का काम करती है। तो इसलिए इसमें जिन्हें ऐड किया गया है ये फेस्टिवल आपके इम्पॉर्टेंट होते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिलेगी, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो आप इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, ताकि इसी तरीके की जो भी ज़रूरी वीडियोज़ हैं वो हम आप तक पहुंचाते रहें और आप लोग अपडेट रहें। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।